18 दिसंबर को भागलपुर जमालपुर रेलखंड पर बड़ा मेगा ब्लॉक लिया जाएगा। इस कारण इस रेलखंड पर चलने वाली दर्जन भर से भी ज़्यादा ट्रेनें कैंसिल रहेगी, रूट डाइवर्टेड होकर चलाई जाएंगी और रिशेड्यूल रहेंगी। आइए बात करते हैं ट्रेनों के डिटेल्स के साथ इनके पूरे जानकारी के बारे में। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल इस कारण इस रेलखंड पर चलने वाली कई ट्रेनों को कैंसिल कर दिया जाएगा। वहीं कुछ ट्रेनों को डाइवर्टेड रूट से चलाया जाएगा, जबकि कुछ अन्य ट्रेन जिसमें कि 10 ट्रेनों को कंट्रोल यानी कि रिशेड्यूल करके चलाया जाएगा। इस कारण इस रेलखंड के यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। पूर्व रेलवे के सीपीआरओ बताते हैं कि जमालपुर भागलपुर रेलखंड के अकबर नगर और सुल्तानगंज रेलवे स्टेशन के बीच महिषी हॉल्ट पर फुट ओवर ब्रिज निर्माण कार्य को लेकर अप और डाउन लाइन पर ट्रैफिक और पावर ब्लॉक लिया जाएगा। इसके अतिरिक्त बरियारपुर और jamalpur railway station पर भी कई प्रकार के काम किए जाने हैं, जिसे लेकर जमालपुर से होकर गुजरने वाली कई पैसेंजर और एक्सप्रेस ट्रेनों को कैंसिल किया जाएगा। वहीं कुछ दिनों तक के लिए कई ट्रेनों को डाइवर्टेड रूट से भी चलाया जाएगा, जिसकी जानकारी अब हम आपको देने वाले हैं। जिन ट्रेनों को कैंसिल किया गया उनमें से भागलपुर मुजफ्फरपुर जनसेवा एक्सप्रेस ट्रेन, इसके अलावा अप और डाउन में चलने वाली रामपुर हाट गया स्पेशल ट्रेन एवं किउल जमालपुर मेमू स्पेशल ट्रेन के साथ साथ भागलपुर जमालपुर के बीच चलने वाली train number zero three four zero six passenger train को कैंसिल किया गया है। 18 दिसंबर को इन ट्रेनों का संचालन रहेगा कैंसिल। इसके अलावा कई ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट भी किया गया है, जिसमें कि अप में Sahibganj Jamalpur train number zero three four three one के साथ यह ट्रेन 18 दिसंबर को सबौर रेलवे स्टेशन तक ही चलेगी और यह ट्रेन जमालपुर नहीं आएगी। इसके अलावा Malda Kiul intercity express train 18 दिसंबर को जमालपुर नहीं आएगी और भागलपुर तक ही चलाई जानी है। इसके अलावा किउल से मालदा को जाने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन जमालपुर की जगह भागलपुर से ही वापस मालदा टाउन के लिए रवाना होगी। वहीं कुछ ट्रेनों को 19 दिसंबर को भी कैंसिल किया गया है और आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में 19 दिसंबर को कौन सी ट्रेन रहेगी कैंसिल, इसकी जानकारी हम आपको देंगे। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को शेयर करें नई ट्रेनों के अन्य अपडेट के लिए।